आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ई शिक्षण में आप सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत है अभिनंदन। कक्षा तृतीया, विषय पर्यावरण अध्ययन। आज हम अध्ययन करेंगे पाठ नौ का, भोजन में विविधता। इसका पिछले वीडियो में हमने भाग एक पढ़ा था, आज हम भाग दो के बारे में जानेंगे। आपके घर की रसोई में बहुत सी चीज़ें होती हैं, जैसे पोहा है, चीनी है, आटा, बेसन आदि। हमें यह पता नहीं होता कि ये चीज़ों शुरू में कैसी दिखती हैं। क्या ये चीज़ें पेड़ पौधों पर ऐसी लगी होती हैं? कुछ पेड़ पौधों उनसे मिलने वाली खाने पीने चीज़ों के चित्र दिए। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारे रसोई घर में, तो हमें पता नहीं होता है कि ये चीज़ें शुरू में कैसी होती है। जैसे पोहा है, चीनी है, आटा है, बेसन, ये पेड़ पौधों के ऊपर ऐसे ही लगी होती है या फिर इसमें कुछ भिन्न होती है। आपने पढ़ा कि हमारे राज्य एवं देश में अलग अलग स्थानों पर अलग अलग प्रकार का भोजन किया जाता है। आप कभी मेले में जाते हैं तो आपने देखा होगा कि मेले में कई प्रकार की खाद्य सामग्री की दुकानें एवं स्टॉल लगते हैं, जिसमें आपको अलग अलग तरह के खाने की चीज़ें मिलती हैं, जिसमें कई गाँवों से आए लोग दुकान लगाते हैं। तो हम देखते हैं किसी मेले में या कहीं भीड़ भाड़ वाले इलाके में, तो वहाँ पे क्या होता है कि सभी गाँवों से, बहुत सारे गाँवों से आए हुए लोग होते हैं, वो अपने गाँव की अलग अलग खाद्य सामग्रियों को बेचते हैं। तो बहुत सारी खाद्य सामग्री की दुकानें और स्टॉलें लगी हुई मिलती है और सभी के पास अलग अलग प्रकार की खाने की सामग्रियाँ होती हैं। कहाँ कहाँ से मिलता भोजन? हमारे भोजन में कुछ कई प्रकार की खाद्य वस्तुओं का उपयोग होता है। ये खाद्य वस्तुएँ पेड़ पौधों या जंतुओं से मिलती हैं, जैसे पेड़ पौधों से दाल, अनाज, फल, सब्जी आदि। जंतुओं से हमें दूध मिलता है, शहद मिलता है, अंडे, मांस आदि प्राप्त होते हैं। हमें अपने भोजन में विभिन्न दालें, फल, सब्जियां, दूध आदि का उपयोग करना चाहिए। ये भोजन की पौष्टिकता को बढ़ाते हैं तथा कुपोषण से मुक्ति दिलाते हैं। अब देखते हैं हम हमारे को भोजन कहाँ से प्राप्त होता है। भोजन हमें या तो पेड़ पौधों से या जंतुओं से मिलता है। जैसे पेड़ पौधों से हमें क्या क्या मिल सकता है? पेड़ पौधों से दाल का पौधा होगा, जैसे मूंग की दाल होती है, उससे मूंग मूंग का पौधा होता है, तो मूंग के पौधे से हमें मूंग की मूंग मिलते हैं, जिसकी हम मूंग दाल बना लेते हैं। और अनाज अनाज का भी पौधा होता है, जैसे बाजरा है, गेहूँ है, चना है, इन सब का पौधा होता है। फल, फलों के पेड़ और पौधे होते हैं, जैसे केले का पेड़ होता है, आम का पेड़ होता है अलग अलग पेड़ होते हैं। सब्जियाँ, सब्जियों की भी खेती होती है, ये हमें खेत से मिलते हैं। जीव जंतुओं से हमें क्या क्या प्राप्त होता है खाने की चीज़ों में, जैसे दूध हमें गाय, बकरी, भैंस, इन सबसे हमें दूध मिलेगा। शहद शहद मक्खियों से मिलेगा। अंडे, मांस, अंडे और मांस भी हमें जंतुओं से प्राप्त होते हैं। हमें अपने भोजन में विभिन्न फल, दालें, सब्जियां, दूध का उपयोग करना चाहिए। हमें हमारे भोजन में विभिन्न प्रकार की दालें और फल, सब्जियां, दूध आदि का उपयोग अवश्य रूप से करना चाहिए। ये भोजन की पौष्टिकता को बढ़ाते हैं तथा कुपोषण से हमें मुक्ति दिलाते हैं। हमने सीखा, इस आगे हम जानेंगे कि हमने इस दो भागों में क्या सीखा। अलग अलग जगहों पर अलग अलग प्रकार का भोजन किया जाता है। हमने पिछले इस वीडियो में और पिछले वीडियो में जाना कि अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार का भोजन किया जाता है और वहाँ पे अलग अलग प्रकार की खेती की जाती है। हमें सभी प्रकार की सब्जियाँ एवं फल खाने चाहिए। हमें सभी प्रकार की सब्जियाँ और फल खाने चाहिए। ये हमारी पौष्टिकता के लिए अच्छा रहता है। सभी प्रकार की दालें, फल, सब्जी, दूध आदि भोजन की पौष्टिकता को बढ़ाते हैं। सभी प्रकार की फल है, सब्जियां हैं, दालें हैं, दूध वगैरह ये सब है, ये हमारे शरीर की पौष्टिकता को बढ़ाते हैं। भोजन में विविधताएं लाए, कुपोषण से मुक्ति पाए। भोजन में विविधता लाए, कुपोषण से मुक्ति पाए। धन्यवाद।